हेलो नमस्ते स्टूडेंट्स, मैं मैं Suman YouTube channel India old age में आपका बहुत बहुत स्वागत करती हूँ। आज हम इस वीडियो में सामंती व्यवस्था किसे कहते हैं और सामंतवाद भारत में कब आया, इन सब बातों के बारे में अध्ययन करेंगे। तो देखिएगा, यदि आपने हमारे YouTube channel India old age को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें, ताकि आपके फ्रेंड्स तक भी महत्वपूर्ण सूचना पहुँच सके। ठीक है, और बेल आइकन दबाएँ ताकि आपको नए नोटिफिकेशन मिले और आप परीक्षा की तैयारी अच्छे से कर सकें। तो देखिएगा, पढ़ते हैं सामंती व्यवस्था। सामंत व्यवस्था का अर्थ, सामंतवाद को अंग्रेजी में फ्यूडरल सिस्टम कहते हैं। फ्यूडरल सिस्टम फ्यूड से बना है, जिसका अर्थ है भूमि का ऐसा कुछ भाग जो सेवा करने की कुछ शर्तों पर उसका स्वामी किसी सामंत को खेती के लिए देता था, और इस समाज में खेती ही शक्ति का एकमात्र स्रोत थी। कुल मिलाकर यह भूस्वामित्व भूस्वामित्व एवं व्यक्तित्व संबंधों पर आधारित एक सामाजिक पद्धति होती थी, जिसमें परस्पर अधिकारों तथा कर्तव्यों का निर्धारण होता था। सामंत व्यवस्था गुप्तोत्तर काल को प्राचीन भारत के अन्य कालों से अलग करती है। सामंत का मूल अर्थ पड़ोसी होता है तथा इसका प्रयोग मौर्य काल में पड़ोसी शासकों के लिए कौटिल्य के अर्थशास्त्र तथा अशोक के अभिलेख में प्रयोग में लिया गया था। गुप्त काल के पहले इस शब्द का प्रयोग नीतिकारों द्वारा पड़ोस की भूमि संपत्ति के लिए किया जाता था। समुद्रगुप्त के इलाहाबाद प्रशस्ति में वर्णित सीमावर्ती राजा, जिसे प्रत्यंत नृपति भी कहा जाता था, भी सामंत के मूल अर्थ में आते हैं। गुप्तकाल के समाप्त होते होते तथा निश्चित रूप से छठी शताब्दी तक इसका एक नया अर्थ सामने आया। अब सामंत का अर्थ एक पराजित पर पुनर्स्थापित भेंट देने वाला राजा हो गया, जो राज्य की सीमाओं के अंदर था। अब देखिएगा सामंती व्यवस्था की उत्पत्ति। सामंतों की उत्पत्ति तथा विकास सामंतवादी व्यवस्था के विकास में एक महत्वपूर्ण कड़ी थी, जहां प्रारंभिक काल में प्रशासन का काम केंद्र द्वारा नियुक्त व्यक्ति देखता था देखता या वही गुप्त काल के बाद यह काम पराजित पर पुनर्स्थापित राजाओं के पास आ गया, जो राजा के प्रति वफादार होते थे तथा भेंट भेजते थे। गुप्तोत्तर काल में यह प्रशासन व्यवस्था सीमांत प्रांतों में देखी जा सकती थी, जबकि हर्ष तथा उसके बाद के काल में यह राज्य के केंद्र में भी पाई जाने लगी। सामंत अपने क्षेत्र में काफी स्वतंत्र होता था। शीघ्र ही उसने पुराने नायबों को संपत्ति तथा सम्मान में पीछे छोड़ दिया। इन शक्तिशाली तत्वों को राज्य का अंग बनाने के उद्देश्य से इन्हें, किनको, सामंतों को राजा के दरबार में ऊंचे पद दिए जाते थे। अतः वल्लभी के राजा, जिसे हर्ष ने पराजित किया था, न सिर्फ महासामंत बने बल्कि महाप्रतिहार तथा महादंडनायक जैसे उच्च पदों पर भी गए। केंद्रीय दरबार के अधिकारियों ने भी इन पराजित राजाओं के सम्मान सम, के सम्मान की मांग की तथा उसे प्राप्त भी किया, परंतु सिर्फ पदवियों से संतुष्ट न होकर इन अधिकारियों ने क्षेत्र की भी मांग की। यह भारत के सामंतीकरण की प्रक्रिया थी जिसे भारतीय सामंती स्वरूप माना जा सकता है। सामंतवाद के मौलिक विचार। सामंतवाद के दो मौलिक विचार थे, कौन कौन से? प्रत्येक व्यक्ति का कोई स्वामी होना चाहिए जो उनकी रक्षा कर सके तथा जिसकी वह बदले में सेवा कर सके। सभी राजनीतिक तथा सामाजिक संबंधों का आधार भू नियंत्रण था। वस्तुतः भूमि का अधिकार या भू नियंत्रण ही इस संबंध का एकमात्र आधार था। संकट के समय इसी से पारस्परिक सेवा एवं सुरक्षा का भी कार्य होता था। सामंतीकरण की प्रक्रिया को दो बातों ने तेज किया, वेतन में देने के लिए मुद्रा का अभाव तथा ये विचार कि राजा का सम्मान उसके सामंत चाकर के आकार पर निर्भर करता था। अर्थशास्त्र जैसी पुरानी संहिता अधिकारियों के वेतन का विस्तृत ब्यौरा देती है तथा ह्वेनसांग बताते हैं कि सातवीं शताब्दी में भी कुछ उच्च अधिकारी अपना वेतन नगद पाते थे। इसके बाद विश्व व्यापार में आई मंदी तथा मुद्रा के प्रचलन में कमी के कारण यह आवश्यक हो गया कि अधिकारियों को वेतन के स्थान पर गांव अथवा जिले का राजस्व प्रदान कर दिया जाए। कुछ समकालीन स्रोत हमें बताते हैं कि राजा ऐसे दाने को रद्द करने में प्रसन्न ऐसे दाने को रद्द करने में प्रसन्न होते थे, खासकर अगर उस अधिकारी ने राजा को नाराज किया हो। परंतु आमतौर पर सामंतीकरण की प्रक्रिया केंद्रीय शासक से ज्यादा मजबूत थी। सामंतवाद का उदय। सामंतवाद का उदय एवं विकास प्रथम शताब्दी के बाद ब्राह्मणों को दिए जाने वाले भूमि अनुदानों में देखा जा सकता है। गुप्त काल में उत्तर भारत में इनकी संख्या में वृद्धि हुई, जो बाद के काल में और बढ़ती गई। हर्ष के काल में नालंदा बौद्ध विहार को 200 गांवों का स्वामित्व प्राप्त था। ब्राह्मणों तथा मंदिरों को भूमि कर सौंपने का उद्देश्य अपने संरक्षकों के प्रति नागरिक एवं सैनिक सेवा नहीं बल्कि आध्यात्मिक सेवा प्रदान करना था। उन्हें वित्तीय अधिकार एवं कानून व्यवस्था तथा अपराधियों से जुर्माना वसूलने जैसे प्रशासनिक अधिकार सौंपे जाते थे। ह्वेनसांग के अनुसार राज्य के उच्च अधिकारियों का वेतन भूमि अनुदान के रूप में दिया जाता था, लेकिन ऐसे अनुदान प्राप्त नहीं हुए हैं। संभवतः वे ऐसी वस्तु पर अंकित किए गए होंगे जो नष्ट हो गई होगी। भूमिपतियों के एक वर्ग के निर्माण की यह प्रक्रिया पूरे देश में असामान्य थी। यह रिवाज सर्वप्रथम पहली सदी के लगभग महाराष्ट्र में प्रारंभ हुआ था। ऐसा प्रतीत होता है कि चौथी शताब्दी में भूमि अनुदान मध्य प्रदेश के एक बड़े भाग में होता था। पश्चिम बंगाल और बांग्लादेश में पांचवी छठी शताब्दी में, उड़ीसा में छठी शताब्दी सदी में, आसाम में सातवीं शताब्दी में, तमिलनाडु में आठवीं शताब्दी में तथा केरल में नवीं दसवीं शताब्दी में यह प्रथा महत्वपूर्ण हो गई थी। ब्राह्मणों के लिए आय के अतिरिक्त स्रोत का पता लगाने के लिए तथा नए क्षेत्रों में कृषि के विस्तार के लिए भूमि अनुदान की प्रथा सबसे पहले सुदूर, पिछड़े तथा कबीलाई क्षेत्रों में प्रारंभ की गई थी। उपयोगी पाने पर इसका विस्तार मध्य भारत या मध्य प्रदेश में किया गया, जो देश का सभ्य भाग था तथा ब्राह्मणवादी समाज तथा सभ्यता का केंद्र था। प्रारंभिक भारतीय सामंतवाद की एक और विशेष बात यह थी कि 10, 12 या 16 गाँव या उनके गुणकों की आर्थिक इकाई की व्यवस्था करना। पहली दूसरी शताब्दी के मनु के नियम पुस्तक में यह कहा गया है कि दस गाँवों के संग्राहक के रूप के दस गाँवों के संग्राहक को भूमिदान द्वारा वेतन देना चाहिए। ये इकाई राष्ट्रकूट तथा कुछ हद तक पाल राज्यों में भी थी। भारत में सामंतवाद का सामाजिक आर्थिक पक्ष गुप्त काल से बाद के जिन्हें ऊपर के तीन वर्णों का सेवक माना जाता था, कृषक के रूप में परिवर्तन के साथ जुड़ा हुआ है। पुराने बसाए गए क्षेत्रों में संभवतः शूद्रों को जमीन दी गई। पिछड़े क्षेत्रों में अनेक जनजातीय कबीलों को ब्राह्मणवादी व्यवस्था में भूमि अनुदान के द्वारा सम्मिलित किया गया तथा उन्हें शूद्र कहा गया। इसी कारण से वेनसांग ने शूद्रों को किसान कहा तथा लगभग चार शताब्दी के बाद अलबरूनी ने भी इसी बात को दोहराया। प्रारंभिक सामंतवाद की भूमिका देखिएगा। प्रारंभिक सामंतवाद की ऐतिहासिक भूमिका कई कारणों से महत्वपूर्ण थी। सर्वप्रथम भूमि अनुदान द्वारा मध्य भारत, उड़ीसा तथा पूर्वी बंगाल में नए क्षेत्रों में कृषि का विस्तार संभव हो पाया। यह स्थिति दक्षिणी भारत की भी थी। ऐसी दक्षिण ऐसी जो स्थिति है वह दक्षिण भारत की भी थी। कुल मिलाकर प्रारंभिक सामंतवाद के काल में कृषि का काफी विस्तार हुआ। उद्यमी ब्राह्मणों ने पिछड़े तथा आदिवासी क्षेत्रों में कृषि के नए तरीकों को पहुंचाया। पुजारियों द्वारा कुछ परंपरा तथा विश्वासों को बढ़ावा देने से कबीलाई लोगों की प्रगति हुई। पुजारियों ने आदिवासियों को हल चलाने, खाद का प्रयोग करने, मौसम तथा पौधों का ज्ञान देकर खेती के विकास को मदद दी, विशेषकर बरसात के ज्ञान द्वारा। इनमें से अधिकांश बातें कृषि पराशर में अंकित हैं, जो इस समय की रचना थी। ठीक है। दूसरा, भूमि अनुदान द्वारा दान में दिए गए क्षेत्र का प्रशासन चलाने के लिए एक व्यवस्था मिली, क्योंकि यह कार्य दान प्राप्त करने वाले का होता था।
स्थापित तथा पिछड़े क्षेत्र में धार्मिक दान से लोगों में स्थापित व्यवस्था के लिए वफादारी के भाव का विकास हुआ। दूसरी तरफ़ धर्मनिरपेक्ष सामंत युद्ध के समय सैनिकों द्वारा तथा क्षेत्र के प्रशासन द्वारा स्वामी की सेवा करते थे। तीसरा, भूमि अनुदान के द्वारा कबीलाई क्षेत्रों का ब्राह्मणीकरण हुआ तथा उन्हें उन्नत जीवन के लाभ मिले। इस अर्थ में सामंतवाद ने देश को जोड़ने का काम किया। ब्राह्मी वर्त पुराण के अनुसार सैकड़ों जातियों में तथा मिश्रित जातियों में चार वर्णों के विभाजित होने का मुख्य कारण इन कबीलाई लोगों का ब्राह्मणवादी व्यवस्था से सीधा संपर्क भूमि दान द्वारा स्थापित होना था। अतः भारतीय सामंतवाद अनेक विकास चरणों से गुजरा। गुप्त काल तथा उसके बाद की दो शताब्दी में, दो शताब्दियों में ब्राह्मणों तथा मंदिरों को भूमि अनुदान देने की परंपरा प्रारंभ हुई, जिसका स्वरूप तथा संख्या पाल, प्रतिहार तथा राष्ट्रकूट राज्य में परिवर्तित होता रहा। प्रारंभिक काल में सिर्फ़ आर्थिक अधिकार दिए जाते थे, पर आठवीं शताब्दी के बाद मालिकाना हक भी दिया जाने लगा। ग्यारहवीं तथा बारहवीं शताब्दी में यह प्रक्रिया पूर्ण हुई, जब पूरा उत्तर भारत आर्थिक तथा राजनीतिक टुकड़ों में बंट गया तथा किसी न किसी धार्मिक अथवा धर्मनिरपेक्ष व्यक्तियों को दान में दिया गया था, जो इसे जागीर की तरह भोग रहे थे। अब देखिएगा सामीकरण सामंतीकरण का परिणाम। सामंतीकरण के परिणामतः राजा का प्रभाव उसके केंद्रीय क्षेत्र में भी धीरे धीरे कम होने लगी, क्योंकि राजस्वदायक भूमि केंद्रीय प्रशासन के प्रभाव से दूर होने लगी थी। केंद्रीय शक्ति के कमज़ोर होने की प्रक्रिया इन देशों में भी हुई, पर भारत में यह राजस्व का अभिन्न अंग बना, बन गया था। सामंत चक्कर पर विशेष ज़ोर से यह आवश्यक अंग बन गया था। समकालीन स्रोतों में राजा के दरबार में सामंतों के वैभव के प्रदर्शन का का विशेष तरीका बन गया था। सामंत तथा महासामंतों की संख्या से राजा के वैभव का पता चलता है, परंतु इस तरह का सामंत चक्कर अस्थिर था। केंद्रीय शक्ति के कमज़ोर पड़ते ही महासामंत स्वतंत्रता या सामंत चक्कर के केंद्र में आने का प्रयास करने लगता था। ठीक है, तो देखिएगा इस वीडियो में हमने सामंती व्यवस्था के बारे में जानकारी प्राप्त की। आगे भी हम आपको इसी प्रकार से इतिहास विषय से संबंधित नए नए टॉपिकों के बारे में जानकारी देंगे, तो बने रहें YouTube channel IndiaOldDays पे।